नमस्ते बच्चों, मेरा नाम लकी आहूजा है और मैं आपको कक्षा बारह के समाजशास्त्र का अध्यापन करवा रही हूँ। तो बच्चों, कक्षा बारह के समाजशास्त्र में हम अपनी प्रथम पुस्तक भारतीय समाज का अध्ययन कर रहे हैं और हम अपनी इस पुस्तक के छठे अध्याय का अध्ययन कर रहे थे। हमारे छठे अध्याय का नाम है सांस्कृतिक विविधता की चुनौतियाँ। अब तक हम इस अध्याय के पांच भाग पूर्ण कर चुके हैं और आज हम इस अध्याय के छठे भाग को पढ़ने जा रहे हैं। हमारे इस अध्याय के छठे भाग का नाम है राज्य और नागरिक समाज। तो इस भाग में हम वास्तव में नागरिक समाज की अवधारणा को समझेंगे कि नागरिक समाज या सिविल सोसाइटी क्या होता है और ये जो नागरिक समाज है ये हमारे देश में किस प्रकार की भूमिका को निभा रहा है या अब तक पिछले सालों में क्या कार्य इस नागरिक समाज द्वारा किए गए हैं। राज्य और नागरिक समाज। जब एक राष्ट्र में सांस्कृतिक विविधता के प्रबंध की बात आती है तो राज्य वास्तव में एक अत्यंत निर्णायक संस्था का रूप ले लेता है। तो किसी राष्ट्र में जब सांस्कृतिक विविधता के प्रबंध करने की, उसे मैनेज करने की बात आती है तो कोई भी राज्य एक अत्यंत निर्णायक संस्था का रूप ले लेता है, यानी राज्य अपने स्तर पर निर्णय प्रस्तुत करता है कि ये सांस्कृतिक विविधता किस प्रकार से प्रबंधित की जाएगी। हालांकि यह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करने का दावा करता है, पर यह राष्ट्र और उसके लोगों से हटकर अपनी स्वतंत्र स्थिति भी बना सकता है। यद्यपि यह जो निर्णायक निर्णय है वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करने का दावा तो करता है, पर वास्तव में यह राष्ट्र और उसके लोगों से हटकर अपनी व्यक्तिगत या स्वतंत्र स्थिति को भी प्रस्तुत कर सकता है। इस हद तक कि राज्य संरचना, विधानमंडल, अधिकारी तंत्र या दफ्तरशाही, न्यायपालिका, सशस्त्र सेनाएं, पुलिस और राज्य के अन्य स्कंध लोगों से पृथक हो जाते हैं। यह सत्तावादी बनने की संभाव्यता भी रखता है। तो ये जो निर्णय है राष्ट्र द्वारा जो निर्णायक निर्णय सांस्कृतिक विविधता के संदर्भ में लिए जाते हैं, उस विचारधारा में हम यह देख रहे हैं कि जो राष्ट्र के लोग हैं उनकी विचारधारा से हटकर भी राष्ट्र द्वारा अपने निर्णय प्रस्तुत किए जा सकते हैं और यह इस स्तर तक अलग हो सकते हैं कि राज्य संरचना, विधानमंडल, अधिकारी तंत्र यानी दफ्तरशाही, न्यायपालिका, सशस्त्र सेनाएं, पुलिस और राज्य के जो अलग-अलग स्कंद हैं यानी हिस्से हैं उन सबसे यह पृथक हो सकता है और इस कारण राज्य के सत्तावादी बनने की संभावता भी संभाविता भी उत्पन्न होती है। तो यदि हम एक सत्तावादी राज्य की बात करें तो सत्तावादी राज्य की क्या विशेषताएं हैं या क्या स्थितियां हमें देखने को मिलती हैं।
आइए देखते हैं। तो सत्तावादी राज्य लोकतांत लोकतंत्रात्मक राज्य के विपरीत होता है, यानी लोकतंत्र की जो प्रवृत्ति है वो वहाँ देखने में नहीं आती है, यानी जनमानस द्वारा वहाँ चुनाव नहीं होते हैं। उसके अलावा लोगों की आवाज़ नहीं सुनी जाती। एक सत्तावादी राज्य में जो जनता है या जो उस राज्य के लोग हैं उनकी आवाज़ को कोई महत्व नहीं दिया जाता। जिनके पास शक्ति होती है वे किसी के प्रति उत्तरदायी नहीं होते। यह भी एक सत्तावादी राज्य की विशेषता है कि जिन लोगों के पास शक्ति है वे लोग किसी भी कार्य के लिए और किसी के भी प्रति उत्तरदायी नहीं माने जाते, वे अपनी इच्छा से किसी भी कार्य को करने लगते हैं। इसी प्रकार भाषण की स्वतंत्रता, प्रेस प्रेस की स्वतंत्रता, राजनीतिक क्रियाकलाप की स्वतंत्रता, सत्ता के दुरुपयोग से संरक्षण आदि नागरिक स्वतंत्रताएं सीमित सीमित या समाप्त कर दी जाती हैं। तो एक सत्तावादी राज्य में ना ही लोगों को भाषण की स्वतंत्रता प्राप्त होती है, ना ही उन्हें प्रेस की स्वतंत्रता प्राप्त होती है, ना ही राजनीतिक क्रियाकलापों की स्वतंत्रता प्राप्त होती है और साथ ही सत्ता के दुरुपयोग से संरक्षण का जो अधिकार है या जो नागरिक स्वतंत्रताएं हैं वो सभी या तो सीमित कर दी जाती हैं यानी कम कर दी जाती हैं या पूरी तरीके से समाप्त कर दी जाती है। तो यह एक विचार है कि यदि राज्य सत्तावादी हो जाते हैं तो वहाँ स्थिति कैसी देखने को मिलती है। सत्तावाद के अलावा इस बात की संभावना भी रहती है कि राज्य की संस्थाएं भ्रष्टाचार, अकुशलता अथवा संसाधनों की कमी के कारण लोगों की ज़रूरतों के बारे में सुनवाई करने के लिए अक्षम अथवा अनिच्छुक हो जाएं। सत्तावाद की उत्पत्ति के अलावा ऐसी भी संभावना बनती है कि राज्य की जो विभिन्न संस्थाएं हैं वे भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाएं, वे अकुशलता प्रदर्शित करने लगें, साथ ही साथ संसाधनों की कमी के कारण लोगों की जो भी ज़रूरतें हैं उन ज़रूरतों के बारे में कोई सुनवाई ना कर पाए और उन सुनवाइयों के लिए लोगों के पास कोई विकल्प मौजूद ना हो। ऐसे अनेक कारण हैं जिनकी वजह से राज्य वैसा नहीं होगा जैसा उसे होना चाहिए। तो इस प्रकार कई ऐसे कारण हो सकते हैं कि राज्य को जैसा होना चाहिए वह वैसा ना रहे। इस संदर्भ में गैर राजकीय कर्ता अथवा संस्थाएं महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि वे राज्य पर नज़र रख सकते हैं, उसके अन्यायपूर्ण कार्यों का विरोध कर सकते हैं अथवा उसके प्रयत्नों में सहयोग कर सकते हैं। तो इसी संदर्भ में वास्तव में जो गैर राजकीय कर्ता हैं या गैर राजकीय संस्थाएं हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती हैं क्योंकि ये संस्थाएं या ये लोग जो हैं ये राज्य के क्रियाकलापों पर एक नज़र रख सकते हैं। उनके अगर कोई अन्यायपूर्ण कार्य हो रहे हैं यानी राज्य द्वारा जनता के प्रति कोई अन्यायपूर्ण कार्य यदि किए जा रहे हैं तो उनका विरोध कर सकते हैं और साथ के साथ उनके जो प्रयत्न हैं यानी राज्यों द्वारा जो सकारात्मक प्रयत्न किए जा रहे हैं उनमें सहयोग भी कर सकते हैं। नागरिक समाज उस व्यापक कार्य क्षेत्र को कहते हैं जो परिवार के निजी क्षेत्र से परे होता है, लेकिन राज्य और बाजार दोनों क्षेत्र से बाहर होता है। तो इस संदर्भ में हमें नागरिक समाज को समझना है। सिविल सोसाइटी या नागरिक समाज ऐसा व्यापक कार्य क्षेत्र होता है जो कि परिवार का जो निजी क्षेत्र है उससे बिल्कुल अलग है, उससे परे है, लेकिन राज्य और बाजार दोनों जो क्षेत्र होते हैं उनसे भी ये बाहर होता है, यानी उनमें यह प्रत्यक्ष रूप में सम्मिलित नहीं होता है। नागरिक समाज सार्वजनिक अधिकार का गैर राजकीय तथा गैर बाजारी भाग होता है। तो यदि हम नागरिक समाज को परिभाषित करना चाहें तो यह सार्वजनिक अधिकार का गैर राजकीय और गैर बाजारी भाग माना जाता है, जिसमें अलग-अलग व्यक्ति संस्थाओं और संगठनों का निर्माण करने के लिए स्वेच्छा से परस्पर जुड़ जाते हैं। और इस नागरिक समाज में जो सार्वजनिक अधिकारों के गैर राजकीय भाग होते हैं, इनमें अलग-अलग तरीके के लोग स्वयं अपनी इच्छा से यानी स्वेच्छा से जुड़ जाते हैं और विभिन्न संस्थाओं और संगठनों का निर्माण करते हैं। यह सक्रिय नागरिकता का क्षेत्र है। यहाँ व्यक्ति मिलकर सामाजिक मुद्दों पर चर्चा करते हैं, राज्य को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं अथवा उसके समक्ष अपनी मांगे रखते हैं। तो एक प्रकार से यह नागरिक समाज जो है वो सक्रिय नागरिकता के क्षेत्र को प्रदर्शित करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ जो व्यक्ति हैं ये विभिन्न सामाजिक मुद्दों और स्थितियों पर चर्चा करते हैं। इसके अलावा ये राज्य को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं, राज्य के समक्ष अपनी मांगे रखते हैं और उन मांगों को पूरा करवाने का प्रयास करते हैं। अपने सामूहिक हितों को पूरा करने का प्रयास करते हैं या विभिन्न कार्यों के लिए समर्थन चाहते हैं। और ये नागरिक समाज की संस्थाएं जो हैं या समुदाय जो हैं वे सामूहिक हितों को पूर्ण करने की कोशिश करते हैं और विभिन्न कार्यों के लिए अलग-अलग जगहों से समर्थन प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। इस क्षेत्र में नागरिकों के समूहों द्वारा बनाए गए स्वैच्छिक संघ, संगठन या संस्थाएं शामिल होते हैं। वास्तव में इस नागरिक समाज के क्षेत्र में समूह, नागरिकों के जो समूह हैं उनने जो अलग-अलग प्रकार के संगठन या संस्थाएं या संघ बनाई हैं उन सबको सम्मिलित किया जाता है। इसमें राजनीतिक दल, जनसंचार की संस्थाएं, मजदूर संघ, गैर सरकारी संगठन, धार्मिक संगठन और अन्य प्रकार के सामूहिक तत्व भी शामिल होते हैं। तो इस नागरिक समाज में जो अन्य राजनीतिक दल हैं यानी सत्ताधारी दल के अलावा, उसके अलावा जनसंचार की विभिन्न संस्थाएं, मजदूरों के संघ, अन्य गैर सरकारी संगठन और सभी धार्मिक संगठन और सामूहिक तत्वों को सम्मिलित किया जाता है।
नागरिक समाज में शामिल होने की मुख्य कसौटियाँ यह है कि संगठन राज्य नियंत्रित नहीं होना चाहिए और यह विशुद्ध रूप से वाणिज्यिक मुनाफा कमाने वाले तत्व न हो। तो नागरिक समाज में किसी संघ या संगठन को तभी सम्मिलित माना जाता है जब वह राज्य नियंत्रित ना हो और उसके अलावा उसका जो कार्य है वो वाणिज्यिक मुनाफा कमाने का ना हो। लोगों के उत्तर देने के लिए राज्यों को बाध्य करना, सूचना अधिकार अधिनियम 2005। तो अब हम चर्चा करेंगे राइट टू इंफॉर्मेशन या सूचना का अधिकार का नियम जो कि 2005 में पारित किया उसकी। सूचनाधिकार अधिनियम 2005, अधिनियम संख्या 22/2005 भारतीय संसद द्वारा अधिनियमित एक ऐसा कानून या विधि है जिसके तहत भारतीयों को सरकारी अभिलेखों तक पहुंचने का अधिकार दिया गया है। तो यह जो है हमारा सूचनाधिकार अधिनियम 2005, यह भारतीय संसद द्वारा अधिनियमित एक ऐसा कानून है या एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा भारतीयों को अपने जितने भी राजनीति सरकारी अभिलेख हैं उन तक पहुंचने का अधिकार प्राप्त हुआ है। इस अधिनियम की शर्तों के अधीन कोई भी व्यक्ति किसी सार्वजनिक प्राधिकरण, सरकारी निकाय अथवा राज्य का करणत्व से सूचना के लिए अनुरोध कर सकता है। तो वास्तव में इस अधिकार के तहत कोई भी व्यक्ति किसी भी सार्वजनिक प्राधिकरण से उसे जिस भी प्रकार की सूचना चाहिए उसकी मांग कर सकता है और उस प्राधिकरण से यह आशा की जाती है कि वह शीघ्रता से यानी 30 दिन के भीतर उसे उत्तर देगा। साथ ही यह भी बाध्यता है कि जिस प्राधिकरण से सूचना मांगी गई है उसे यह आशा की जाती है कि बहुत ही शीघ्रता से यानी 30 दिन के मध्य उस व्यक्ति को सूचनाएं प्राप्त हो जाएं। यह अधिनियम प्रत्येक सार्वजनिक प्राधिकरण से यह अपेक्षा करता है कि वह व्यापक प्रसार के लिए अपने अभिलेखों को कंप्यूटरबद्ध करे और कतिपय श्रेणियों से संबंधित सूचना को स्वयं सक्रिय होकर प्रकाशित करे ताकि नागरिकों को सूचना के लिए औपचारिक रूप से अनुरोध करने की कम से कम आवश्यकता पड़े। इस अधिनियम में जो सार्वजनिक प्राधिकरण हैं उनके लिए यह भी अपेक्षा की गई है कि ये लोग अपने जितने भी अभिलेख हैं उन्हें अच्छे से संचित करेंगे, कंप्यूटर बंद कंप्यूटरबद्ध करेंगे और अधिक से अधिक श्रेणी की सूचनाओं को अपनी तरफ से सक्रिय रहकर प्रकाशित करने का प्रयास करेंगे ताकि नागरिकों को औपचारिक रूप से सूचनाएं मांगने की आवश्यकता कम से कम पड़े।
संसद द्वारा इस कानून को 15 जून 2005 को पारित किया गया था और यह 13 अक्टूबर 2005 से लागू हुआ। भारत में सूचना प्रकट करने का कार्य अब तक सरकारी गुप्त अधिनियम 1923 और अनेक अन्य विशेष कानूनों से प्रतिबंधित था, लेकिन नए सूचना अधिकार अधिनियम ने उन सबको रद्द कर दिया है। अधिनियम यह विनिर्दिष्ट करता है कि नागरिकों को नागरिकों को इस अधिनियम में क्या-क्या अधिकार प्रदान किए गए हैं उसकी चर्चा करते हैं। पहले आपको याद रखना है कि संसद द्वारा इस कानून को 15 जून 2005 को पारित किया गया था और 13 अक्टूबर 2005 से ही इसे लागू कर दिया गया था। और इसके साथ ही इससे पहले तक जो सरकारी गुप्त अधिनियम 1923 लागू था उसे स्वतः ही रद्द कर दिया गया था, क्योंकि इस प्रकार के जो अधिनियम थे, जो पुराने अधिनियम थे और कई अन्य कानून भी थे जो कि इन प्राधिकरणों को, इन सरकारी प्राधिकरणों को सूचनाएं देने से प्रतिबंधित करते थे। तो इस अधिनियम में नागरिकों के लिए क्या-क्या सुविधाएं दी गई हैं? सबसे पहला, किसी भी सूचना यथा परिभाषित के लिए अनुरोध करने। तो नागरिक सरकारी प्राधिकरणों से किसी भी प्रकार की सूचना का अनुरोध कर सकते हैं। दस्तावेजों की प्रतिलिपियां लेने, यानी किसी भी प्रकार के दस्तावेजों की प्रतिलिपियों की मांग कर सकते हैं। दस्तावेजों, कार्यों और अभिलेखों का निरीक्षण करने, यानी किसी भी सार्वजनिक प्राधिकरण में जाकर इस प्रकार निरीक्षण कर सकते हैं, यानी वहाँ के दस्तावेज, वहाँ के कार्य और वहाँ के अभिलेखों का निरीक्षण कर सकते हैं। कार्य की सामग्रियों के प्रमाणित नमूने लेने का अधिकार है। साथ ही साथ जो भी कार्य उस संबंधित प्राधिकरण में होता है वहाँ के प्रमाणित नमूने लेने का अधिकार भी प्रदान किया गया है। नागरिक सूचना print out, diskette, floppy, tape, video cassette अथवा अन्य किसी भी इलेक्ट्रॉनिक रीति के माध्यम से ले सकते हैं। तो नागरिकों को यहाँ सूचना लेने के लिए विभिन्न माध्यमों को विकल्प के रूप में रखा गया है। वे प्रिंट आउट ले सकते हैं, डिस्क का उपयोग कर सकते हैं, फ्लॉपी का, टेप का, वीडियो कैसेट का या फिर अन्य किसी भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के उपयोग से वे सूचनाएं ले सकते हैं। भारतीय लोगों को सत्तावादी शासन का थोड़ा अनुभव आपातकाल के दौरान हुआ, जो जून 1975 से जनवरी 1977 तक लागू रही थी। तो हम सत्तावादी राज्य की बात कर रहे थे और हमारे देश में सत्तावादी सत्तावादी शासन का थोड़ा बहुत अनुभव लोगों को आपातकाल की स्थिति के दौरान हुआ। ये आपातकाल जून 1975 से जनवरी 1977 तक लागू था। संसद को निलंबित कर दिया गया था और सरकार द्वारा सीधे नए कानून बनाए गए। तो इस दौरान यानी आपातकाल या इमरजेंसी की स्थिति में क्या किया गया कि संसद को निलंबित रखा गया और इसके अलावा सरकार ने सीधे ही कई कानून बना दिए। नागरिक स्वतंत्रताएँ छीन ली गईं और राजनीतिक रूप से सक्रिय लोग बड़ी संख्या में गिरफ्तार करके बिना मुकदमा चलाए जेलों में डाल दिए गए। तो नागरिक स्वतंत्रताओं को बंद कर दिया गया, प्रतिबंधित कर दिया गया और जो भी लोग राजनीतिक रूप से सक्रिय थे उन्हें जेलों में डाल दिया गया, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और बिना कोई मुकदमा चलाए ही उन्हें जेलों में रखा गया। जनसंचार के माध्यमों पर सेंसर व्यवस्था लागू कर दी गई और सरकारी पदाधिकारियों को सामान्य प्रक्रियाएँ अपनाए बिना बर्खास्त किया जा सकता था। इसी दौरान यानी आपातकाल के दौरान जनसंचार के सभी माध्यमों पर सेंसर लगा दिए गए और उसके अलावा जो भी सरकारी पदाधिकारी थे उन्हें जो सामान्य प्रक्रिया होती थी निलंबन की या बर्खास्तगी की, उसे अपनाए बिना ही सीधे ही बर्खास्त कर दिया जाता था। सरकार ने नीचे स्तर के अधिकारियों पर अनुचित दबाव डाला कि वे उसके कार्यक्रमों को कार्यान्वित करें और तुरंत परिणाम दिखलाएं। तो सरकार ने जो भी निम्न स्तर के या नीचे स्तर के अधिकारी थे उन सब पर यह अनुचित दबाव डाला कि वे उसके कार्यक्रमों को कार्यान्वित करें, यानी सरकार द्वारा जो नए कानून बनाए गए उन सबको कार्यान्वित करें और तुरंत उसके परिणाम प्रदर्शित करें। आपातकाल के झटके ने लोगों में सक्रिय भागीदारी की लहर पैदा कर दी और उसके परिणाम स्वरूप 1970 के दशक में नागरिक समाज के अनेक नए नए कार्यक्रम प्रारंभ किए गए। तो आपातकाल का यह जो झटका लगा, जब लोगों को सत्तावादी शासन का अनुभव हुआ, उसके साथ ही लोगों में सक्रिय भागीदारी की लहर उत्पन्न हुई और इसके बाद यानी 1970 के दशक में नागरिक समाज के कई नए नए कार्यक्रम प्रारंभ किए गए। इस अवधि में तरह तरह के सामाजिक आंदोलन उठ खड़े हुए, जिनमें महिलाओं, पर्यावरण की सुरक्षा, मानव अधिकारों और दलितों के आंदोलन प्रमुख थे। तो ये जो स्थिति थी 1970 के बाद की, उस दौरान कई सारे आंदोलन शुरू हुए और इन आंदोलनों में खासकर महिलाओं की सुरक्षा, उसके अलावा जो पर्यावरण की सुरक्षा है, मानव अधिकार हैं और दलितों की जो स्थिति थी उसको लेकर कई आंदोलन शुरू हुए। आज नागरिक समाज के संगठनों के क्रियाकलाप और भी व्यापक रूप ले चुके हैं, जिनमें राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय अभिकरणों के साथ पक्ष समर्थन तथा प्रचार संबंधी गतिविधियां चलाने के साथ-साथ विभिन्न आंदोलनों में सक्रियतापूर्ण भाग लेना शामिल है। तो आज की स्थिति हम देखें तो अब नागरिक समाज के जो संगठन हैं उनके क्रियाकलाप और भी अधिक सक्रिय हो गए हैं और भी व्यापक रूप ले चुके हैं और विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय अभिकरणों का इन्हें समर्थन प्राप्त है और इसी के साथ अलग-अलग कार्यों का प्रचार करने के लिए और उसके साथ अलग-अलग आंदोलनों में सक्रियता पूर्वक अपनी भूमिका ये निभा रहे हैं। विविध प्रकार के मुद्दे, तो जो ऐसे मुद्दे थे जिनके संबंध में अलग-अलग प्रकार के आंदोलन अब तक हुए उनकी चर्चा करते हैं। पहला है भूमि संबंधी अधिकारों के लिए जनजातीय संघर्ष। तो नागरिक समाजों के तहत ही उनकी भूमि संबंधी अधिकारों के लिए जनजातीय संघर्ष लंबे समय तक हुए। उसके अलावा नगरीय शासन का हस्तांतरण, यानी नगरीय शासन को विशेष रूप से हस्तांतरित कर देने का मुद्दा भी हमारे देश में लंबे समय तक रहा। तीसरा है स्त्रियों के प्रति हिंसा और बलात्कार के विरुद्ध अभियान। तो स्त्रियों के प्रति जो हिंसा रही या बलात्कार के जो मुद्दे रहे उन सबके खिलाफ लंबे समय तक आंदोलन चलाए गए। बांधों के निर्माण अथवा विकास की अन्य परियोजनाओं के कारण विस्थापित हुए लोगों का पुनर्वास। तो बांधों का निर्माण जब किया जाता था या विकास संबंधी अन्य कार्य या परियोजनाएं जब अपनाई जाती थी तब जिन लोगों को अपने घरों से, अपनी जगहों से विस्थापित किया जाता था, उन विस्थापित लोगों के पुनर्वास संबंधी आंदोलन भी चलाए गए। पांचवा है मशीनों की सहायता से मछली पकड़ने के विरुद्ध मछुआरों का संघर्ष। मछली मछली पकड़ने का जो कार्य मछुआरे करते थे उसके अतिरिक्त मशीनों की सहायता से मछली जो पकड़ने वाले लोग थे उनका विरोध मछुआरों द्वारा किया गया। छठा है फेरी लगाकर सामान बेचने वालों या पटरी पर रहने वाले लोगों का पुनर्वास। तो जो लोग फेरी बेच लगाकर सामान बेचते थे या जो लोग पटरियों पर ही अपना जीवन गुजारते थे उनके पुनर्वास का मुद्दा भी यहाँ रखा गया। उसके अतिरिक्त गंदी बस्तियां हटाने के विरुद्ध और आवासीय अधिकारों के लिए अभियान। तो विभिन्न अलग अलग दौर में अलग अलग तरीके के मुद्दे जो हैं वो आंदोलनों का कारण बने। तो एक कारण यह भी था कि गंदी बस्तियों को हटाने के विरुद्ध और आवासीय अधिकारों के लिए भी लोगों द्वारा आंदोलन चलाए गए। इसके अतिरिक्त प्राथमिक शिक्षा संबंधी सुधार, इससे सम, इसके संबंध में भी आंदोलन हुए। और फिर है दलितों को भूमि का वितरण। तो दलितों को भूमि के अधिकार देना, भूमि का वितरण करना, इसके लिए भी आंदोलन किए गए।
जनसंचार माध्यमों माध्यमों ने भी विशेष रूप से इसके उभरते हुए दृश्य और इलेक्ट्रॉनिक खंडों ने उत्तरोत्तर बढ़ती हुई सक्रिय भूमिका अदा की है। तो इन सभी आंदोलनों या परिवर्तनों के लिए जो जनसंचार के विभिन्न माध्यम हैं, उन सबने भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। हाल में उठाए गए उल्लेखनीय कदमों में सूचना के अधिकार के लिए चलाए गए अभियान को सबसे अधिक महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। तो अब तक जो उल्लेखनीय कदम उठाए गए हैं, उन सब में से जो सूचना का अधिकार के लिए जो अभियान चलाया गया था, उसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना जा सकता है। इसकी शुरुआत ग्रामीण राजस्थान में एक ऐसे आंदोलन के साथ हुई थी जो वहाँ गांवों के विकास पर खर्च की गई सरकारी निधियों के बारे में सूचना देने के लिए चलाया गया था। वास्तव में ये जो सूचना के अधिकार का आंदोलन या अभियान चलाया गया, उसकी शुरुआत ग्रामीण राजस्थान से हुई, हमारे राज्य राजस्थान से, जहाँ पर एक ऐसा आंदोलन चलाया गया गया जहाँ लोगों ने गांवों के विकास पर जो सरकारी धनराशि खर्च की जा रही थी उसके बारे में सूचना प्राप्त करनी चाहिए थी। आगे चलकर इस आंदोलन ने राष्ट्रव्यापी अभियान का रूप धारण कर लिया। तो यही आंदोलन जो ग्रामीण राजस्थान से शुरू हुआ, इसने आगे चलकर एक राष्ट्रवादी अभियान का रूप ले लिया। नौकरशाही के प्रतिरोध के बावजूद सरकार को इस अभियान की सुनवाई करनी पड़ी और औपचारिक रूप से एक नया कानून बनाना पड़ा, जिसके तहत नागरिकों के सूचना के अधिकार को मान्यता दी गई। तो लंबे समय तक नौकरशाहियों, नौकरशाही का प्रतिरोध रहा, उन लोगों द्वारा इस तरीके के कानून का विरोध किया गया, लेकिन इसके बावजूद भी जो अभियान चलाया गया उसको ध्यान में रखते हुए सरकार को इस अभियान की सुनवाई करनी पड़ी और नागरिकों को औपचारिक रूप से सूचनाएं प्राप्त करने का अधिकार देना पड़ा। और यहाँ यह भी आवश्यक है कि इसके साथ ही सरकारी प्राधिकरणों पर ये बाध्यता रखी गई कि उन्हें निश्चित समय में ही ये सूचनाएं नागरिकों को उपलब्ध करानी होगी। तो बच्चों, आज हमने हमारे अध्याय का छठा भाग पूर्ण कर लिया है और इसी के साथ अध्याय का सैद्धांतिक हिस्सा खत्म होता है। तो अब इस अध्याय के प्रश्न पत्र, अब इस अध्याय के अभ्यास प्रश्नों को हमें हल करना है। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम इस अध्याय के अभ्यास प्रश्नों को हल करेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।